गाइस, अगर आप YouTube पे रेगुलर वीडियोस बनाते हैं, यानी अगर आप एक यूट्यूबर हैं, तो दो प्रॉब्लम्स आपको हमेशा होती होंगी। पहली कि आपका चैनल जल्दी ग्रो कैसे करेगा, यानी आपके व्यूज और सब्सक्राइबर्स जल्दी कैसे बढ़ेंगे, और दूसरा आपको वीडियो बनाने के लिए टॉपिक्स कहाँ से मिलेंगे। नाउ इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन देने वाला हूँ। बेसिकली आज हम एक टूल के बारे में बात करने वाले हैं जहाँ पे आपको अपने वीडियो के लिए अनलिमिटेड टॉपिक्स मिल जाएंगे, और वो भी वो टॉपिक्स जो ऑडियंस एक्चुअल में यूट्यूब पे सर्च करती है। तो अगर आप इन पे वीडियोस बनाएंगे तो उन पे व्यूज आने के चांसेस ज्यादा हैं। इसके अलावा इन टॉपिक्स के जो सर्च टर्म्स होंगे उनको आप अपने वीडियो के टाइटल में यूज कर सकते हैं और अपने वीडियो का SEO भी इंप्रूव कर सकते हैं। तो इससे आपके वीडियो के सर्चेज में ऊपर रैंक करने के चांसेस भी ज्यादा होंगे। तो इस टूल को इफेक्टिवली यूज कैसे करना है ये जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज, मैं जिस टूल की बात कर रहा हूँ वो है YouTube का रिसर्च टूल या टैब। आप शायद इसके बारे में पहले से ही जानते हो। तो इसको अपने चैनल पे फाइंड करने के लिए आपको क्रोम में जाके डेस्कटॉप साइट में YouTube ओपन करना है और अपने चैनल के एनालिटिक्स में जाएंगे तो यहाँ पे आपको रिसर्च टैब मिल जाएगा। नाउ यहाँ पे लोग YouTube पे क्या सर्च करते हैं उसका डेटा मिल जाएगा। इसके अलावा आपकी ऑडियंस YouTube पे क्या सर्च करती है उसका भी डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ How to. तो देखिए यहाँ पे How to कीवर्ड से रिलेटेड कितने सारे सर्च टर्म्स आ गए हैं और आप इन सब पे YouTube वीडियोस बना सकते हैं। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जो सारे टॉपिक्स आपको दिख रहे हैं ये एक्चुअल में ऑडियंस YouTube पे सर्च करती है। नाउ यहाँ पे आपको इनका सर्च वॉल्यूम कैसा है ये भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ जो इस टॉपिक या कीवर्ड जो भी कहें उसके नीचे जो कंटेंट गैप लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि या तो इस टॉपिक पे कोई वीडियो है ही नहीं यूट्यूब पे, या फिर वीडियोस में एग्जैक्टली इस टॉपिक पे बात नहीं करी गई है, या फिर अगर कोई वीडियो है भी तो वो बहुत पुराना हो चुका है। तो जिन भी टॉपिक्स के नीचे आपको ये कंटेंट गैप लिखा हुआ मिले तो उसका मतलब यही दो तीन चीज़ों में से कुछ होगा और इन टॉपिक्स पे आप वीडियोस बना सकते हैं। ना यहाँ आपको कुछ फिल्टर्स भी मिल जाते हैं, तो आप चाहें तो यहाँ से सिर्फ कंटेंट गैप्स वाला टॉपिक ही शॉर्ट आउट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ से अपना लोकेशन भी चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ इंडिया सेलेक्ट करता हूँ तो इंडिया में लोग क्या सर्च करते हैं इसका डेटा यहाँ पे आ जाएगा। नाउ मैं जैसे यहाँ पे अब सिर्फ यूट्यूब लिख के सर्च करता हूँ तो देखिए यूट्यूब से रिलेटेड कितने सारे टॉपिक्स मुझे यहाँ पे मिल गए हैं और मैं इन सारे ही टॉपिक्स पे वीडियोस बना सकता हूँ। अब यहाँ पे जो YouTube वीडियो का सर्च टर्म है, अगर इसके सामने इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको सेव करने का ऑप्शन मिलेगा और इस पर क्लिक करेंगे तो ये टॉपिक सेव हो जाएगा। आप यहाँ सेव्ड वाले सेक्शन में जाके इसको देख सकते हैं। नाउ चाहे तो आप इस सर्च टर्म को रिमूव भी कर सकते हैं या रिपोर्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर इस सर्च टर्म के बारे में आपको और डिटेल में जानना है तो यहाँ गो टू गूगल ट्रेंड्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ से आप एग्जैक्टली देख सकते हैं कि लोगों का इंटरेस्ट इस टॉपिक में कितना ज़्यादा है, कितना कम है। उसके थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे ये भी पता चल जाएगा कि किस कंट्री में या किस रीजन में सबसे ज़्यादा इस टॉपिक को सर्च किया जाता है। इसके अलावा आप इससे रिलेटेड कुछ टॉपिक्स भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और कुछ Related Queries भी मिल जाते हैं। तो इन क्वेरीज पे भी आप अलग से और भी YouTube वीडियोस बना सकते हैं। ना उसके बाद अगर आपको ये देखना है कि आपके जो चैनल की ऑडियंस है वो यूट्यूब पे क्या सर्च करती है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको वो सारा डेटा मिल जाएगा जो आपकी चैनल की ऑडियंस YouTube पे सर्च करती है। जैसे मेरी ऑडियंस व्लॉगिंग, वीडियो एडिटिंग और फैक्ट्स के बारे में सबसे ज़्यादा सर्च करती है, तो अगर मैं इन टॉपिक्स पे वीडियोस बनाता हूँ तो मेरे वीडियोस पे ज़्यादा व्यूज़ आने के चांसेस होंगे। नाउ आपको भी इस तरीके से ये फाइंड आउट करना है कि आपके चैनल की ऑडियंस सबसे ज़्यादा क्या सर्च करती है और उन्हीं टॉपिक्स पे आप वीडियोस बना सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर लगी हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा। बाकी अपने वीडियो के लिए बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन कैसे लिखना है ये मैंने इस वीडियो में बता रखा है, तो आप इस वीडियो को जाके चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.